Hello friends, welcome to High Study. India में जो सबसे ज़्यादा मोस्ट डिमांडिंग वैकेंसी रहती है, रिक्रूटमेंट रहती है, जिसका हर किसी को इंतज़ार रहता है, जो सिर्फ आप लोगों की ग्रेजुएशन बेस पर होती है, वो रिक्रूटमेंट होती है आप लोगों की ssc cgl की। एसएससी एजेंसी है जो एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाती है और जो एग्ज़ाम का नाम है वो है कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2024। इसका नोटिफिकेशन आ चुका है। मुझे समय नहीं मिल रहा था, दो तीन दिन से टाइम नहीं मिला कि आप लोगों के लिए इसके ऊपर डिटेल में वीडियो बनाऊं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को सीजीएल के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा, syllabus, exam pattern, age limit, हर एक चीज़ के बारे में इन्फॉर्मेशन देखेंगे, कब से कब तक फॉर्म भरा जाएगा, क्या लास्ट डेट है। मैंने ऑलरेडी सीजीएल क्लियर किया है, वो भी सारी चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाऊंगा और फिर बात करेंगे कि इसकी मेंटरशिप के बारे में किस तरीके से हम लोग एक प्रोग्राम शुरू करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले सीजीएल का ये एग्ज़ाम है, 2024 के रिक्रूटमेंट है। इसका फॉर्म कब से शुरू होगा, तो date of submission of online application 24 जून, यानी 24 जून से लेकर के 24 जुलाई, एक महीने का टाइम मिलेगा आप लोगों को फॉर्म को कंप्लीट करने के लिए। और लास्ट डेट जो रहेगी आप लोगों की 24 जुलाई रहेगी। उसके बाद पेमेंट करने की अंतिम तिथि 25 जुलाई रहेगी। अगर किसी कारणवश आप लोगों के फॉर्म में किसी भी तरह की कोई गलती हो जाती है तो उसकी जो डेट रहेगी 10 अगस्त से लेकर के 11 अगस्त के बीच आप लोग अपने फॉर्म को एडिट कर पाएंगे। तो ये तो फॉर्म भरा जाएगा। उसके बाद आप लोग का पेपर होगा। पेपर इसमें दो होंगे, एक टीयर वन होगा जो आप लोग का ऑनलाइन होगा, ये आप लोग का सितंबर से अक्टूबर के बीच में होगा, और टीयर टू होगा आप लोग का दिसंबर 2024 में। टीयर टू होने के बाद ही ऑलमोस्ट चार पाँच महीने बाद आप लोग की कंप्लीट प्रोसेस हो जाती है और ज्वाइनिंग हो जाती है। तो ये तो शॉर्ट डिटेल, ये रिक्रूटमेंट कैसे आगे बढ़ेगी। अब हम लोग देखेंगे इसमें इसमें वैकेंसी कौन कौन सी होती है। तो इस बार इसमें क्या नाम पे लेवल एट की नहीं है, तो पे लेवल एट की नहीं है, डबल ए ओ की जो वैकेंसी है वो इस बार नहीं निकाली है, सिर्फ लेवल सेवन की वैकेंसी है। तो लेवल सेवन की जो जो वैकेंसी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, A S O assistant section officer C S C में, उसके बाद ए एस ओ आप लोगों का इंटेलिजेंस ब्यूरो में। इनकी जो प्रोफाइल के बारे में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, कितनी सैलरी मिलती है वो भी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की सैलरी हम लोग देख चुके थे। उसके बाद ये पे लेवल सिक्स की वैकेंसी रहेगी आप लोगों की। देन पे लेवल सिक्स के बाद आप इसका जो बेसिक रहेगा पैंतीस हज़ार चार सौ होता है पे लेवल सिक्स का। उसके बाद नेक्स्ट आती है आप लोगों की पे लेवल फाइव की, इसका उनतीस दो सौ बेसिक होता है और इसमें भी आप लोगों की पाँच छः टाइप की पोस्ट है। देन आप लोगों की पे लेवल फोर आता है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ इसका बेसिक होता है, तो इसमें भी आप लोगों की चार पाँच टाइप की पोस्ट है। तो ये थी इसमें पोस्ट कौन कौन सी होती हैं। तो सारी पोस्ट होती है ऑलमोस्ट हर एक गवर्नमेंट मिनिस्ट्री में सिंपल ग्रेजुएशन के बेस पर सीजीएल के थ्रू वैकेंसी फिल की जाती है। तो ये थी वैकेंसी के बारे में। इस बार जो अच्छी खासी वैकेंसी सत्रह हज़ार सात सौ सत्ताईस वैकेंसी है, टेंटेटिव वैकेंसी है, कोई बड़ी बात नहीं है, रिजल्ट आने तक ये वैकेंसी बीस हज़ार प्लस भी हो जाए। तो आप लोग इसी तरीके से बहुत अच्छे तरीके से अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट देते रहिए, करते रहिए। उसके बाद रिजर्वेशन तो दिया ही जाता है S C S T O B C को as per the government norms, तो उसके बारे में आप लोगों को ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप लोगों को कोई जानकारी चाहिए रिजर्वेशन के बारे में तो बता दीजिएगा।
अब देख लेते हैं इसे भरने की क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है। सबसे पहले आप लोगों की नेशनलिटी इंडियन होनी चाहिए, भूटान वगैरह वाले भर सकते हैं, तो हम सिर्फ इंडियन के बारे में देखेंगे। तो नेशनलिटी आप लोगों के पास है ही। उसके बाद एज कितनी होनी चाहिए, तो एज देखी जाएगी आप लोगों की एक अगस्त 2024 को। तो कितनी एज होनी चाहिए एक अगस्त 2024 को, जो आप लोगों की एज है for the post of in age limit is अट्ठारह से सत्ताईस। तो कुछ पोस्ट ऐसी है जिसमें एज लिमिट अट्ठारह से सत्ताईस है, तो उनके जो candidate must have been born not earlier than, तो उनकी जो डेट ऑफ बर्थ है दो अगस्त 1997 से पहले नहीं होनी चाहिए, जिसमें एज लिमिट अट्ठारह से सत्ताईस है, वो मैं आप लोगों को दिखा दूंगा। बीस से तीस वाले में जिनकी एज लिमिट बीस से तीस है तो दो अगस्त 1994 से इनकी एज नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आप लोग के तीस से ऊपर अट्ठारह से तीस, तो इसमें आप लोग के दो अगस्त 1994 से पहले डी ओ बी उनकी नहीं होनी चाहिए। कुछ पोस्ट इसमें अट्ठारह से बत्तीस वालों के लिए भी है। तो ये था एज का क्राइटेरिया। उसके बाद एज रिलैक्सेशन दिया जाता है, एस सी एस टी को पाँच साल का, ओ बी सी को तीन साल का और अदर को दस साल। ये आप लोगों के एक्स सर्विसमैन है। तो ये था एज का क्राइटेरिया, आप लोगों को समझ आ चुका होगा कि एज का क्राइटेरिया क्या है। अब चलते हैं, एक्स सर्विसमैन है तो ये तो कुछ खास इन्फॉर्मेशन है नहीं आप लोगों को बताने के लिए। अब देखेंगे हम लोग इसमें जो आप लोगों को मेन चीज़ देखनी है, ये है आप लोगों का eligibility. हाँ, essential qualification as on, ये भी एक अगस्त को देखी जाएगी कि एक अगस्त के पास आप लोगों के पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। एक पोस्ट आती है इसमें जे एस ओ की, जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर की, तो इसमें क्या है, bachelor degree in subject from recognise university with sixty percent. तो इसका क्राइटेरिया यह है कि आप लोगों के पास ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट होने चाहिए, विद मैथमेटिक्स आप लोगों के पास सब्जेक्ट होना चाहिए, तो आप लोगों की जे एस ओ के लिए भर पाएंगे। या फिर अगर आप लोगों का दूसरा भी सब्जेक्ट है bachelor degree in subject with statistics, अगर आप लोगों के पास स्टैटिक्स है बैचलर डिग्री में तो भी आप लोग भर पाएंगे। या तो ट्वेल्थ में आप लोगों के पास साठ परसेंट विद मैथमेटिक्स होना चाहिए, या फिर आप लोगों के पास बैचलर डिग्री में स्टैटिक्स एज ए सब्जेक्ट होना चाहिए, तो आप लोग जे एस ओ के लिए भर पाएंगे। दूसरी पोस्ट आती है आप लोगों की स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड थ्री, तो इसमें bachelor degree in any subject with statistics, तो इसमें भी आप लोगों के पास स्टैटिस्टिक्स एक सब्जेक्ट होना चाहिए from recognise university. The candidate must have study statistics as subject in all three year और ऑल द छः सेमेस्टर। तो जो भी आप लोग अगर तीन साल की डिग्री है तो तीन साल आप लोगों ने स्टैटिक्स पढ़ा होना चाहिए, तभी आप लोग इस पोस्ट के लिए भर पाओगे स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड थ्री। उसके बाद research assistant in N H R C, तो इसकी देख लेते हैं इसकी eligibility क्या है। तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसमें, फ्रॉम यूनिवर्सिटी, तो सिंपल बैचलर डिग्री होनी चाहिए। डिजायरेबल ये है कि अगर आप लोगों का एक ईयर का रिसर्च एक्सपीरियंस हो तो आप लोगों को वरीयता दी जाएगी, बाकी अगर नहीं भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी जितनी भी पोस्ट बचती है ऑल अदर रिमेनिंग पोस्ट, तो उनका जो क्राइटेरिया है सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन है, तो वो ग्रेजुएशन बेस पर है। ग्रेजुएशन में क्या क्या होता है देख लेते हैं। बीए होता है, एमए भी ग्रेजुएशन में होगी, फिर आप लोगों के पास एमएससी हो गया, बीएससी हो गया, उसके बाद आप लोगों का बीटेक हो गया, एमटेक हो गया, बीबीए हो गया, एमबीए हो गया, कुछ भी बीकॉम एमकॉम कुछ भी अगर आप लोगों ने कर रखा है और आप लोग गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं, जितनी भी गवर्नमेंट की मिनिस्ट्री है सेंट्रल में, तो आप लोग इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कर दीजिएगा। हर एक पोस्ट के लिए आप लोगों की ग्रेजुएशन बचती है। कुछ गिनती की पोस्ट है जहाँ आप लोगों को एक सब्जेक्ट मांगा है स्टैटिस्टिकल, वो एक ही दो ही है।
और ये आप लोग की graduation however the candidate who appear in their final year, तो आप लोग ये भी पूछते रहते हैं कि सर मेरा फाइनल ईयर में हूँ, मेरा रिजल्ट नहीं आया है, क्या मैं भर पाऊँगा। तो ये पॉइंट आप लोगों के लिए 8.5 तो इसमें दे रखा, the candidates who have appear in their final year of their graduation also apply. तो आप लोग फाइनल ईयर वाले अप्लाई कर सकते हैं, बता दे रहा हूँ, जो भी फाइनल ईयर में है अपनी डिग्री के अंतिम साल में है तो वो इसका फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। हाउएवर जबकि कंडीशन ये दे रखी तो they must essential qualification on या before the cut off date 1 अगस्त 2024 तक आप लोगों का जो रिजल्ट है आ जाना चाहिए ग्रेजुएशन का, तो आप लोग भर दीजिएगा। As per the ministry of home affair date 10 June, ये तो आप लोगों की खास इन्फॉर्मेशन नहीं, तो फाइनल ईयर वाले पॉइंट आप लोगों का क्लियर हो चुका होगा। Work call for document will be required to produce relevant certificate, तो ये तो चीज़ है नहीं। अब देख लेते हैं हाउ टू अप्लाई, अप्लाई कैसे करना है आप लोगों को। अप्लाई ना आप लोगों को ऑनलाइन करना पड़ेगा। सबसे पहले आप लोग ओ टी आर करिएगा। ओ टी आर अगर पहले का रखा है तो वो नहीं चलेगा। अब जो बाद में एसएससी की वेबसाइट अपडेट हुई थी, जब इनके सी एच एस एल का एग्ज़ाम आया था, जे ई का एग्ज़ाम आया था, तो उसके बाद से आप लोगों की ये एसएससी की वेबसाइट अपडेट हुई है। अगर आप लोगों ने उससे पहले ओ टी आर का रखा है तो उसको कैंसिल कर दीजिएगा और फिर से आप लोगों को एक फ्रेश ओ टी आर करना होगा। ओ टी आर करने के बाद आप लोगों के पास रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा, पासवर्ड आ जाएगा, उसको जैसे आप लोग लॉगिन करेंगे तो आप लोग जो भी लेटेस्ट recruitment एसएससी की आती रहेंगी तो उनको भर दीजिएगा। तो ये आप लोगों का था कैसे ऑनलाइन करना है। Candidate should not wear cap, mask, glasses या सब नहीं पहनना है अगर आप लोग फोटो जो भी अपलोड करोगे तो। ये तो फोटो एंड सिग्नेचर का क्राइटेरिया हम लोग देख लेंगे। फीस कितनी रहेगी? फीस आप लोगों की हंड्रेड रुपये रहेगी जो नॉन रिफंडेबल रहेगी। जो भी हमारी महिलाएं हैं, फीमेल कैंडिडेट्स हैं, उनकी कोई भी फीस नहीं रहती एसएससी में। तो ये था फीस था। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आप लोगों को बतानी है, सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, सेंटर कहाँ कहाँ पड़ते हैं। तो सेंटर आप लोगों को डिपेंड करता है, अगर आप लोगों ने सी आर रीजन से भरा है तो भागलपुर, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, कानपुर, मेरठ, तो ये आप लोगों के सी आर रीजन में आते हैं। उसके बाद अगर आप लोगों ने ई आर रीजन से भरा तो ये सेंटर रहेंगे। सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी। के के आर रीजन का ये है आप लोगों का, एम पी आर रीजन है, एन आर रीजन है जो दिल्ली वाला रीजन है, तो आप लोग एन आर रीजन से भरेंगे तो देहरादून, हल्द्वानी, रुड़की, दिल्ली, ये आप लोगों के एग्जाम सेंटर होंगे। तो ये था आप लोगों का एग्जाम सेंटर। अब देखते हैं scheme of the examination, exam pattern क्या होगा। सबसे पहले क्या होगा, आप लोग का टीयर वन होगा। ध्यान रखिएगा दो टीयर होंगे, दोनों ऑनलाइन होंगे। टीयर वन होगा, टीयर टू होगा। तो टीयर वन क्या होगा, जो भी आप लोग टीयर वन में स्कोर करेंगे उसके बेस पर आप लोग को टीयर टू में बुलाया जाएगा। टीयर वन क्वालिफाई नेचर का है, ये भी ध्यान रखिएगा। यहाँ पर अब देख लेते हैं इसमें जो टीयर वन का exam pattern है, चार सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, रीजनिंग, जीके, मैथ, इंग्लिश, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन रहते हैं। एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, तो टोटल आप लोगों का 200 नंबर का पेपर होता है। तो कट ऑफ आप लोगों की 200 नंबर में से बनती है टीयर वन की। इसके मार्क्स आप लोगों के सिलेक्शन में नहीं जुड़ेंगे, सिर्फ आप लोगों को क्वालिफाई करना होता है। टीयर वन कल से ऑब्जेक्टिव रहेगा, एमसीक्यू रहेगा, इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में रहता है, और नेगेटिव मार्किंग वन बाई फाइव रहेगी, यानी कि वन बाई टू रहेगी, आप लोगों का आधा नंबर कटता है अगर आप लोग एक क्वेश्चन को गलत करते हैं। उसके बाद आप लोग का टीयर टू होगा। टीयर टू में आप लोगों के पेपर होंगे। पेपर वन में, ये पेपर वन में आप लोग का सेशन वन, सेशन वन में आप लोग का मॉड्यूल वन, मॉड्यूल टू, तो आप लोग का रीजनिंग मैथ होगा। और जो आप लोगों का उसके बाद एक सेक्शन टू होगा मॉड्यूल, इसमें आप लोग का इंग्लिश होगा, जीके होगा और एक मॉड्यूल थ्री होगा आप लोगों का, जिसमें आप लोगों से कंप्यूटर पूछे जाएगा। सेशन टू में आप लोगों की कंप्यूटर की टाइपिंग होगी, जो आप लोगों का ईजी प्रोसेस है, ज़्यादा कुछ करना नहीं होता। और सेकंड पेपर होता है आप लोगों का स्टैटिक्स वाला, जो जेएसओ के लिए होगा, तो वो आपके लिए नहीं है। तो ये था टायर टू का पैटर्न। टायर टू आप लोगों का देख लेते हैं। Tier two will include conduct of paper one, paper two in separate shift, अलग अलग शिफ्ट में होगा। Paper one is compulsory for all shift, paper two will be only those candidate who जो भी आप लोग के जेएसओ वाले हैं उनके लिए आप लोग का पेपर टू होगा। Paper one include following three section, तो सेक्शन वन ये आप लोग का मैथमेटिक्स, तो ये आप लोग का मैथमेटिक्स है पेपर वन में, मॉड्यूल वन रीजनिंग है, फिर इंग्लिश है, फिर जनरल अवेयरनेस है, कंप्यूटर है, जो आप लोगों की टाइपिंग होगी। उसके बाद इसमें आप लोगों का टाइपिंग से रिलेटेड है, तो ये हम लोग बाद में देख लेंगे। ये आप लोगों का syllabus दे रखा है डिटेल में कि रीजनिंग में क्या क्या टॉपिक्स पूछे जाएंगे। सारे टॉपिक्स है, कुछ बड़ी बात नहीं है, मैथ के टॉपिक्स है। उसके बाद ये इंग्लिश के टॉपिक है, फिर आप लोगों का आता है आप लोगों का मैथमेटिक्स, वही अलजेब्रा, अर्थमेटिक एंड एडवांस दोनों मैथ में पूछे जाते हैं। तो ये मैथमेटिक्स का syllabus है। उसके बाद आप लोगों का एडमिशन ऑफ द एग्जामिनेशन, ये चीज़ें आप लोगों के काम की नहीं है कुछ भी, तो उसमें ये आप लोगों की पोस्ट है। मोड ऑफ सिलेक्शन देख लेते हैं किस तरीके से मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आप लोग का टीयर वन क्वालिफाई होगा। क्वालिफाई के जो आप लोगों को मिनिमम स्कोर करना है, यूआर को थर्टी परसेंट, ओबीसी को पच्चीस परसेंट और ऑल अदर कैटेगरी को ट्वेंटी परसेंट। उसी तरीके से आप लोगों का जो पेपर टू है उसमें भी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखे गए हैं ट्वेंटी परसेंट, पच्चीस परसेंट, थर्टी परसेंट। अगर आप लोग इतने मार्क्स सिक्योर नहीं कर पाते तो आप लोग ऑलरेडी उसी स्टेज में डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो ये आप लोगों का क्वालिफाइंग मार्क्स था। Resolution of tie, types of malpractices, तो ये सारी चीज़ें नहीं है आप लोगों के लिए। कमीशन, कोर्ट जुरिस्डिक्शन, तो ये सारी चीज़ें तो आप पढ़ लीजिएगा, इनमें खास कुछ चीज़ें हैं नहीं जो आप लोगों को बतानी है। सर्टिफिकेट आप लोगों को जो भी आपकी कैटेगरी है, अगर आप लोगों को रिजर्वेशन का बेनिफिट्स बना उठाना है तो ये जो भी सर्टिफिकेट दे रखे हैं इसी फॉर्मेट में आप लोगों को अपने सर्टिफिकेट बनवाने हैं। इन सर्टिफिकेट को मैं आप लोगों को बता दूंगा कैसे बनते हैं और कहाँ बनते हैं, क्या क्या इनका प्रोसेस होता है। तो ये आप लोगों की रिक्रूटमेंट थी ssc cgl की। तो इसमें मैंने आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर कर दी है। फिर भी आप अगर आप लोगों को कोई डाउट रह जाता है तो वो डाउट में आप लोग कमेंट में पोस्ट कर दीजिएगा, वो डाउट हम लोगों को कमेंट सेक्शन में देख लेंगे। अब हम देख लेते हैं एक मेंटरशिप प्रोग्राम। मैं आप लोगों के लिए एक मेंटरशिप लेकर आया हूँ जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों को सीजीएल की प्रिपरेशन कैसे करनी है। उससे पहले मैं आप लोगों को अपने बारे में कुछ बेसिक इंट्रो देना चाहता हूँ कि मेरी जो प्रोफाइल क्या है, मैं क्या करता हूँ। तो ये मेरा बेसिक इंट्रो है जिससे आप लोग गाइडेंस ले रहे हो, जिसके अंडर में आप लोग तैयारी करेंगे। एटलीस्ट उसके बारे में आप लोग को पता होना चाहिए कि वो क्या है, कुछ उसने कुछ एग्ज़ाम क्वालिफाई किए भी हैं या नहीं है। अगर किए हैं तो ही वो आप लोगों को एक अच्छे तरीके से गाइड कर सकता है कि किस तरीके से एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है। अगर आप लोग भीड़ की तरफ भागे जा रहे हैं, उसने कुछ एग्ज़ाम ही क्वालिफाई नहीं किया है और ज़बरदस्ती आप लोग मेंटरशिप ले रहे हैं, तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं अपने बारे में बता देता हूँ, मेरा नाम है दीपक कुमार। मैंने बीटेक की थी मैकेनिकल इंजीनियरिंग से। उसके बाद जो टेक्निकल का मोस्ट एग्ज़ाम होता है, टफ एग्ज़ाम गेट का होता है, उसको मैंने तीन बार क्वालिफाई किया। उसके बाद UP triple S C lower P C S का एग्ज़ाम मैंने क्वालिफाई किया, लास्ट मेंस में मेरा एक नंबर से मिस हो गया। उसके बाद आई सी आर टेक्नीशियन का मैंने एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है। UP P C S R O का प्री मैंने दिया है, मेंस मैंने छोड़ दिया था रेलवे के चक्कर में।
उसके बाद एसएससी जेई का एग्ज़ाम होता है टेक्निकल, ये मैंने तीन बार क्वालिफाई किया है। ssc cgl 2022 मैंने क्लियर किया है और उसमें मुझे पोस्ट मिली थी पोस्टल असिस्टेंट की। और करंट में जो मैं काम कर रहा हूँ रेलवे में NTPC as a train manager, जिसको गुड्स गार्ड बोलते हैं। तो ये मेरे बारे में बेसिक इंट्रो है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए मेरे बारे में, जिससे आप लोग को एक आइडिया रहे कि जिससे मेंटरशिप ले रहे हैं उसने एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं या नहीं है, उसे कुछ एक्सपीरियंस है भी या नहीं है। तो अब मैं आप लोगों को मेंटरशिप प्रोग्राम के बारे में बता देता हूँ। तो मैं आप लोगों के लिए एक प्रोग्राम शुरू कर रहा हूँ जिसमें मैं कुछ कैंडिडेट को एक प्राइवेट ग्रुप में ऐड करूँगा। प्राइवेट ग्रुप में वो कैंडिडेट वो होंगे जो सीजीएल की तैयारी करेंगे बिल्कुल फोकस होकर के। उनको क्या मैं डेली बेस पे टास्क दिया करूँगा कि किस तरीके से आप लोगों को क्या करना है। डेली टास्क आप लोगों को मिलेगा उस ग्रुप में और प्राइवेट ग्रुप रहेगा, उसमें हर कोई नहीं ऐड हो सकता है। क्या क्या चीज़ें मिलेंगी तो आप लोगों को एक तो डेली टास्क मिलेगा, उसके बाद आप लोग को कंटेंट मिलेगा, पीडीएफ मिलेगी, नोट्स मिलेंगे, हर एक सब्जेक्ट के मिलेंगे, हिंदी में भी रहेंगे आप लोगों को जो हिंदी वाले कैंडिडेट हैं, और इंग्लिश में भी मिलेंगे। उसमें मैं आप लोगों को उस हिसाब से तैयारी करवाऊंगा किस तरीके से आप लोगों को सीजीएल 2022 की तैयारी करनी है, कौन कौन से मॉक लगाने हैं, पीवाईक्यू कहाँ से मिलेंगे, पीडीएफ कहाँ से मिलेंगे, नोट्स कहाँ से मिलेंगे, वो सारी इन्फॉर्मेशन उस ग्रुप में मिलेंगी। तो वो ग्रुप मैं जल्दी आप लोगों के लिए क्रिएट करूँगा। उस ग्रुप में एक दो दिन लगेंगे आप लोगों के लिए। उससे पहले मैं आप लोगों को इसका कल मैं आप लोगों को syllabus बताऊँगा, उसके बाद इसका exam pattern बताऊँगा, फिर प्रीवियस ईयर की कट ऑफ बताऊंगा, वैकेंसी किस तरीके से इंक्रीज हुई है, वो सारी चीज़ें देखेंगे। उसके बाद जल्दी हम लोग मेंटरशिप प्रोग्राम को शुरू करेंगे। आप लोगों के क्या सुझाव है मेंटरशिप प्रोग्राम के लिए, तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। क्या क्या चीज़ें उसमें इंक्लूड करनी चाहिए वो भी आप लोग मुझे बता दीजिएगा। अपने हिसाब से मैं बेहतरीन आप लोगों के लिए लेकर चलूँगा। मुझे एसएससी, रेलवे काफ़ी एग्जाम मैंने क्लियर किया है, तो मुझे पूरा एक्सपीरियंस है किस तरीके से आप लोगों को तैयारी करवानी है। अगर उस ग्रुप में हमारे सौ कैंडिडेट भी होते हैं तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम सौ के हिसाब से अपने प्रोग्राम को लेकर चलेंगे। इससे ज़्यादा होते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जितने आप लोग उस ग्रुप में ऐड होंगे उतनी आप लोगों की प्रिपरेशन एक सिस्टमेटिक वे में चलेगी, जो मैं अपने तरीके से करवाऊँगा। तो ये मेंटरशिप प्रोग्राम था, इसके बारे में डिटेल में मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो भी बना दूंगा। तो ये रिक्रूटमेंट थी, ये अपडेट थी। आई होप आप लोगों को अपडेट पसंद आई होगी, और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑन रख लीजिए। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।